आज हम फ्रांसीसियों के भारत आगमन की चर्चा करने वाले हैं। व्यापारिक लाभ के लिए फ्रांसीसियों के मैदान में उतरने के पहले तीन सामुद्रिक शक्तियों ने भारत में अपना दबदबा बना रखा था। हेनरी चतुर्थ के शांतिपूर्ण राज्यपाल में French East India Company बनाने की चेष्टाएं की गई। 1616 ईस्वी में दो जहाज़ तैयार किए गए और पूरब की तरफ़ रवाना किए गए, परंतु फ्रांसीसी नाविकों की इन चेष्टाओं में डचों ने काफ़ी बाधा डाली। डच नहीं चाहते थे कि पूर्वीय व्यापार पर उनका एकाधिकार खत्म हो जाए। इसके बाद लगभग बीस वर्ष तक फ्रांसीसियों ने इस दिशा में कोई प्रयास नहीं किया। फ्रांसीसियों ने अपनी सारी शक्ति और साधन मेडागास्कर में अपना उपनिवेश बनाने में लगाया। सोलह ईस्वी में फ्रांसीसी कैरो के नेतृत्व में फ्रांस से नाविकों का जत्था रवाना हुआ। सोलह ईस्वी में फ्रांसिस कैरो ने सूरत में पहली फ्रांसीसी फैक्ट्री स्थापित की। गोलकुंड के राजा की सनद के बल पर मछलीपट्टनम में दूसरी फैक्ट्री स्थापित की गई। सोलह में फ्रांसीसियों ने सैंथोम मद्रास पर अधिकार कर लिया, परंतु कालांतर में गोलकुंडा के राजा और डचों की संयुक्त सेना ने फ्रांसीसियों से सैंथोम छीन लिया। इस बीच एक फ्रांसीसी एडमिरल ने कर्नाटक के गवर्नर शेरखान लोदी से मद्रास से पचानवे मील दक्षिण फैक्ट्री के लिए एक स्थान प्राप्त किया। इस तरह Pondicherry की नींव डाली गई। सोलह में फ्रांसीसी और मार्टिन ने अपने उत्कट साहस से इसे फ्रांसीसी का एक मुख्य शासन केंद्र बना दिया। फ्रांसिस मार्टिन ने Pondicherry को एक समृद्ध बंदरगाह शहर में बदल दिया। दूसरी तरफ़ बंगाल में फ्रांसीसियों ने Chandernagore में एक फैक्ट्री की स्थापना की। यह स्थान उन्हें नवाब शाइस्ता खान ने दी थी। यूरोप में डचों और फ्रांसीसियों के बीच लड़ाई छिड़ने से भारतवर्ष में फ्रांसीसियों की अवस्था पर बुरा प्रभाव पड़ा। सोलह में डचों ने Pondicherry पर अधिकार कर लिया। यह छह वर्षों तक उनके अधिकार में रहा और उन्होंने कई प्रकार से उसकी किलेबंदी की। परंतु सोलह में परंतु सोलह में रिजविक की संधि के अनुसार किलेबंदी के साथ यह फ्रांसीसियों को लौटा दिया गया। मार्टिन को फिर से इस जगह का सेनापति दिया गया और उसने अपनी बुद्धिमत्तापूर्ण कार्यों से फ्रांसीसियों की पकड़ उस क्षेत्र में और भी मज़बूत कर दी। 1706 में उसकी मृत्यु के समय Pondicherry में चालीस हज़ार निवासी थे, जबकि कलकत्ता में उस समय बाईस हज़ार निवासी थे। परंतु दूसरे स्थानों में फ्रांसीसी प्रभाव घटने लगा और 1720 तक बंटम, सूरत और मछलीपट्टनम की फैक्ट्री उन्होंने छोड़ दी। सत्रहवीं शताब्दी का अंत होते होते फ्रांसीसी कंपनी के संसाधन लगभग खत्म हो गए थे। 1719 में एक राजकीय आज्ञा निकली, जिसके अनुसार French East India Company को व्यापार करने वाली दूसरी फ्रांसीसी कंपनियों जैसे Canada company, Mississippi company company of the West, Senegal company, China company और companies of Dominica and Guinea के साथ मिला दिया गया। इस बड़ी कंपनी का नाम पड़ा कंपनी ऑफ़ द इंडीज. 1741 तक फ्रांस का मुख्य उद्देश्य अंग्रेज़ों की तरह व्यापार करना ही था। 1723 में फ्रांसीसियों ने Pondicherry से 1840 किलोमीटर दूर स्थित यनम मालाबार तट पर कब्जा कर लिया। 1725 में मालाबार और सत्रह में कराईतल Pondicherry से 150 किलोमीटर दूर को हथिया लिया। 1741 में फ्रांस सरकार की ओर से जोसेफ फैक्वाय डुप्ले भारत आए। डुप्ले के मन में भारत में फ्रांस का एक साम्राज्य स्थापित करने की इच्छा थी। उसके समय फ्रांसीसी और अंग्रेज़ों के बीच सैनिक लड़ाइयाँ शुरू हो गई। उसमें उसे सफलता भी मिली। उसने हैदराबाद और कन्याकुमारी के बीच के क्षेत्र को जीत लिया, परंतु 1744 में रॉबर्ट क्लाइव के आने से डुप्ले की महत्वाकांक्षा धरी की धरी रह गई। एक युद्ध फ्रांसीसियों के अंग्रेज़ों के हाथों हार हुई, जिसके बाद सत्रह सौ चौवन में डुप्ले को फ्रांस वापस बुला लिया गया। डुप्ले के जाने के बाद भी फ्रांसीसी अपना प्रभाव फैलाने में लगे रहे। उन्होंने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के दरबार में अपना सिक्का जमाया और उसे कलकत्ता के फोर्ट विलियम किले को अंग्रेज़ों से छीनने के लिए उकसाया। इसका परिणाम अंत में प्लासी के युद्ध के रूप में हुआ। इस युद्ध में नवाब के साथ साथ फ्रांस की सेना भी पराजित हुई। तो ये थी कहानी फ्रांसीसियों के भारत आगमन की। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें।